वाट्सअप गाइज वेलकम तु नॉलिज टू ग्रो नॉलिज टू ग्रो में आपका स्वागत है गाइज तो गाइज आज मैं यह वीडियो बना रहा हूं इस वीडियो इस अल बाउट और प्रोटीन प्लस हम कंपेर करेंगे इसको वेडियो के साथ तो मैं आपको थोड़ा साथ और डीप लुक दूँगा प्लाट प्रोटीन के बारे में बताऊंगा अच्छे से और इसमें थोड़ी और डिसकेशन करूँगा मेरी मैंने एक वीडियो बनाया था अबाउट एमवे नूट्रिल लाइट और उसको कंपेर किया था वे कॉंसेंट्रेट वे प्रोटीन के साथ मुझे मैंने जितने भी वीडियो बनाये है इस वीडियो में सबसे ज्यादा कॉंट्रोवर्सी हुई है सबसे ज्यादा लोगों ने इसको ऊपर कमेंट्स किया है इस ओके आप उसको लाइक करो डिसलाइक करो आई डोंट माइन इड़ जो आपका व्यू है आपको र वो क्या है उसका latest information क्या है उसका updated version क्या है वो आपको बता हूँ तो चलिए मैं बात करता हूँ आपको fact or figures बताता हूँ इसके मेरे पास मेरा laptop available है मैंने इसके ओपर वो सारी चीज़ों को अच्छे से बढ़ा है और मैं आपको fact बताऊंगा और मैं इसमें बात करूंगा PCDAS की जो score है इसका न्यूट्री लाइट एमवे अपने हर प्रड़क्त के ओपर उसको चाप रहा है और मुझे बहुत सारे ऐसे लोग मिले हैं जो मुझे score के बारे में बता रहे हैं कि भाई उसको 1.0 score मिला है उसको reader digest ने well trusted brand बोला है that is the only number one company जो 1.0 score दे रहा है PDCA score उसको 1.0 दे रहा है तो वह best है तो गाइस मैं आपको आपके knowledge के लिए बता दूं मेरे पास यहां पर Wikipedia खुला हुआ है आप Wikipedia खोल सकते हैं यहां फिर आप जा सकते हैं World Health Organization की वेबसाइट पर यहां फिर आप जा सकते हैं Food and Agriculture Organization of United Nations उनकी वेबसाइट है उसके आप जाके इसके बारे में अच्छे से बढ़ सकते हैं जो PDC PDCAAS score था वो सुपर सीड हो चुका है गाइस वो पुराना score था इसके बारे मैं थोड़ा सा आपको पढ़के बताता हूं which was recommended by Food and Agriculture Organization and United Nations FAO became industry standard in 1993 तो 1903 में ये PDCAAS score establish किया गया था तब इसको standardization बनाया गया था बट अब इसको को सुपर सीड कर दिया गया है गाइस सुपर सीड जो चीज इस चीज ने किया है उसको बोलते हम DIAAS तो यह DIAAS है क्या यह है digestible indispensable amino acid score जो की PDCAAS को सुपर सीड कर चुका है तो गाइस अभी PDCAAS score का value नहीं है अभी DIAAS score का value है तो क्योंकि DSSA score ऐसी संस्ता है जिन्होंने ऐसा यह score है जिसमें इन्होंने एक में चीज बताई है जो PDCAAS score में नहीं पता चाहती थी वो था कि आप अगर protein layer है मैं आपको एक simple example मिलाता हूँ अगर आपके पास 25 gram protein है किसी स्कूप में आपको मिल रहा है 30 gram का स्कूप है उसमें 25 gram protein मिल रहा है तो 25-25 प्रोटीन 25 gram protein है उतने को उतना protein digestible है अगर तो ही उस protein का फाइदा है गाईज अगर स्कूप प्रोटीन से आपने 25 gram protein लिया है बट् स्कूप है कि प्लांट है जितने प्लांट से protein हाते हैं उन में inhibitor आता है वो दो inhibitor है फैस्टिक एसेट्स और दूसरा जो है उसमें प्रोटीन को डैजस्ट होने में तो अगर inhibitor आपके protein में available होगा तो उसकी bioavailability कम हो जाएगी गाईज अगर आपने 25 gram of soy protein लिया है तो उसमें से आपको 18-20 gram ही protein जो है वो आपका डैजस्ट होगा बाकी वेस्ट हो जाएगा बाकी protein आपके गर्ट में जो है वो डैजस्ट नहीं होगा गाईज यह आप बात को समझीए मैं यही बात आपको समझाना चाहा रहा हूं और दूसरी बात सोय के उपर अगर अगर आप 15-20 gram सोय दिन में लेते हैं अगर आप उससे जादा सोय अगर आप ले रहे हैं दिन में अगर आप तो आपके लिए वो अच्छा नहीं है क्योंकि सोय में बहुत जादा estrogen hormone हो गया है जो कि women's hormone हमें उसकी requirement उतनी नहीं है हाँ हमें थोड़ा से estrogen चाहिए बट हमें हमारा जो में मेल हॉर्मोन है वह है टेस्स्रों हॉर्मोन हमारा मेल हॉर्मोन है जिसकी वज़ए से हमें हमारी deep voice मिलती है हमारे hairs आते हैं और we can lift more we can look manly तो guys इन सब चीज़ों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है और दूसरी बात plant protein को जब हम compare करते है वे protein के साथ जो कि मुझे लोगों का कि आप क्यूं compare करें भाई मैं आपको बता रहा हूं कि कौन सा अच्छा है आप plant protein के पर पैसा वेस्ट करना अच्छा है या आपको पैसा यह मेरे पास मेरे computer के ऊपर ही है मैं आपको बता दूं इसमें essential amino acid जो है वो पूरे नहीं है complete essential essential amino acid इसके अंदर नहीं है guys इसलिए plant protein कोई भी single plant protein आप जितने भी protein एमवे भी जो आपको protein दे रहा होगा वो single soy protein नहीं दे रहा होगा उसमें they added some wheat protein and they added something like soy protein एक साथ wheat protein एड़ किया होगा और एक आदा और उन्हों नहीं उसमें rice protein वगएरा एड़ किया होगा तब जाकि वो complete protein बनेगा single complete protein जो single soy है या single rice या single wheat कभी भी complete protein नहीं होता इसी लिए बोला जाता है कि जब आप डाले खाते हैं तो आप different डालों को mix कीजिए अगर आप different legume को mix करेंगे तो आपकी जो protein की जो हमारे amino profile है amino acids nine amino acid essential amino acid वो सारे complete हो से क्योंकि कि किसी में कुछ कम होता है तो किसी में कुछ किसी में isolucine नहीं है किसी में तो अलग अलग तरह की जो चीजें हैं वो ऐसे हम उनको combine करके पूरा कर सकते हैं अगर आप दूज से वे प्रोटीन ले रहे हैं तो वे इस complete protein उसमें 9 के 9 essential amino acids हैं अगर मैं आपको quantity बता हूं तो अभी मैं आपको quantity बता रहा हूं amino acids के हिसाब से अगर हम isoleucine को ले तो वे प्रोटीन में it is 6.1 और soy protein isolate में 4.9 अगर leucine को ले losing is very important amino acids 12.2 है वो वे प्रोटीन में और soy protein में 8.2 है उसके लाब हम तीन जो important amino acid की बात करें वेलेन तो इसमें 5.96 के करीब वे प्रोटीन में वेलेन है और इसमें है 4.9 मदल 5 के करीब soy में वो available है अगर हम total PCCA देखें total branch देखें तो कितने available है हमारे वे प्रोटीन में 24.2 और कितने available है हमारे soy protein isolate में 18.1 तो आप देखिए अगर हम total essential amino acid देखें total के total देखें तो इसमें है 49.2 वे प्रोटीन की में बात कर रहा हूं मतलब 49.2 है इसमें और अगर हम soy protein isolate को देखें तो इसमें है 36.0 तो आप देखिए वो 50 के करीब आपको पहुंचा रहा है essential amino acids में और यहां पे आपको 36 के करीब मिल रहे हैं तो आप खुद सोचिए कौन सा superior है मैं किसी प्रेट को रिकमेंट नहीं कहता है मैं नहीं कहता कि मैं आपको बोलू आप मसल ब्लेज ले लो आप प्रोस्टार ले लो आप कोई भी प्रोटेन अपनी मर्जी से ले लो यह बात गिवन है आप इसको पूरी पुष्टी कर सकते हैं और अगर आप बात करते हैं एक्जामीन.com आपको क्रेडिबल सोर्स नहीं लग रहा तो आप वर्ल्ड हेल्थ औरगनिजेशन वहां पर जाके चक कर सकते हैं मैंने पहले बताएं पूर्ड एंड अग्री कुल्चर और्गनिशन उनकी वेच्ट्राइप ले जाके चक कर सकते हैं कि स्कोर्स मैं आपको इनके ठोड़े और स्कोर्स के बारे में थोड़ा और डीटेल में बताता हूं कि प्रोटीन के बारे में अगर हम बात करें जो इन्होंने इंहिंटर दी है इसके अंदर तो मैं आपको नया स्कोर बजा देता हूं PDCAAS score और DIAS का score मैं मेरे इस वीडियो में आपको मिल जाएगा सामने आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा मैं स्क्रीन पर भी डालूँगा आप देख सकते हैं मेरे पास यह फोटो है तो इसमें अगर वे प्रोटीन है तो वे प्रोटीन का PDCAAS score 1.0 है बहुत जोग ने कुछ है भाईयो अगर आपको डबे के पर 1.0 लेके नहीं दिया उसका मतलब यह नहीं है कि उसका score 1.0 से कम है वे प्रोटीन का 1.0 ही score है PDCAAS score के साथ से अब BIAS score जो की अभी नया score है जो नया इन्होंने स्टेंडराइजेशन मना है उसके हिसाब से इसका score वे प्रोटीन का score है 0.973 से लेके डैश 1.09 तक देखिए आप और यहीं पे अगर मैं सोई प्रोटीन को ले लू तो सोई आप से score है वो है 0898-0906 तो यह 1.0 पर भी नहीं पहुंच पा रहा तो आप खुद देख लिजे की कौन सा प्रोटीन आपको लेना चाहिए और दूसरा मैं आपको अच्छे से बता रहा हूं अगर आप प्रोटीन ले रहे हैं और सिंगल प्रोटीन ले रहे हैं तो आपके जो आप चिस चीज के उसको ले रहे हैं वो पूरा काम नहीं कर रहा है क्योंकि उसमें पूरे के पूरे essential amino acid ही नहीं है guys which is most important thing क्योंकि essential amino acid हमारी body खुद नहीं मना सकती है हम खुद उनको produce नहीं कर सकते इसलिए हमको लेने पढ़ते हैं food से लेने पढ़ते हैं guys egg से ले milk से आप अगर plant protein ही लेने चाते हैं आप vegetarian हैं आप चाते हैं कि मैं wheat नहीं खाता हूं तो आप अलग-अलग plant protein को combine सकते हैं अलग-अलग डालों को उनके साथ लीजे राइस के साथ डाल को खाये त게 आपके protein की कमी, पूरी हो सके क्योंकि rice protein भी है wheat protein भी है गालों का protein भी है तो इस सारा मिलक ए complete protein बन सकता है अगर आप एक्ज नहीं खाते हैं तो आप कर्ड़ खा सकते हैं नहीं ले सकते हैं दूद ले शक्ते हैं जिसमें से आपको whey और kacinx दोनों की दोनों protein मिल जाते हैं के लिए कोई सप्लीमेंट ले रहे हैं आप बॉड़ी वलिंग शानते हैं तो मैं आपको यही सुझेस्ट करूंगा कि आप अपना पैसा इन्वेस्ट करने से पहले उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ ले अच्छी जानकारी ले ले आपका पैसा वेस्ट ना हो बाग जहां त में प्रोटीन मसल को बढ़ाता है हमारे मसल के लिए जरूरी है उसमें वे इस आल वेज करना चाहिए आपको शिप्ट करना चाहिए एक अच्छी जानकरी में आपको दे रहा हूं आप अगर वेब प्रोटीन ही यूज़ कर रहे हैं तो यूज़ तो यूज़ तो यूज़ तो यूज़ फिसको यूज़ कर सकते हैं बट जहां तक अगर आप बिगिनर हैं आप चाहते हैं आपका गूल वी अन अच्छे मुसल गें करना है मसल मात के इंदर ना है तो यज बैस्ट बेट फो यू आपके जो पैसे नहीं होगे आपको आपका जो पैसे वह जुरूर मिलेगा आपको उसका रिज़र्ट जरूर मिलेगा पस आप अच्छा बेटी लिजिए आज कर लाप कि इतने अच्छे अच्छे पूटीन सब्सक्राइब करते हैं और बहुत सारे सप्लीमेंट रिटेलर और सप्लीमेंट कंपनिया हैं जो आपको ओनलाइन प्रवाइब करती हैं उनके सीधा वेरहाउस से शिप करती हैं आपके घर तक आप वो प्रोटीन ले सकते हैं तो गाइस बी सेफ बी एजुकेटिव आलवेश सीखते रहे और लोगों को सिखाते रहे हसते रहे मुस्कुराते रहे दाशिट फॉर इस वीडियो आइस वीडियो नेक्स वीडियो तिल देन बाई-बाई-बाई-इंजॉय योडे